नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करते हैं मंडे की मार्केट की या अगले हफ्ते होने वाली मार्केट के मूवमेंट्स की। दोस्तों जैसे कि आपको यहाँ पर चार्ट में दिख रहा होगा कि ये बैंक निफ्टी का एक चार्ट मैंने ओपन किया है और इस चार्ट में दोस्तों मैंने कुछ लाइंस ड्रॉ की हैं, जो lines support and resistance level की लाइन है और साथ ही साथ मैंने इसमें दो अलग-अलग मूविंग एवरेज का यूज़ किया है, जिनकी मदद से हम एनालाइज करेंगे कि मार्केट के लेवल्स किस तरफ जाने वाले हैं, मार्केट किस तरफ जाने वाली है। उस अजम्पशन को लेके मैं अपनी जो चार्टिंग थ्योरी है वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ और मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से मार्केट अगली मूव देने वाली है। कुछ खास मार्केट में ऐसी मूवमेंट आने वाली है जिसके बारे में दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करते हैं। और एक चीज़ मैं बता दूं कि इस वीडियो में जो हमने लाइंस ड्रॉ की हैं दोस्तों, ये मार्केट की बनाई हुई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल हैं, किसी फार्मूला से हमने इसको नहीं निकाला है। हमने मार्केट की मूवमेंट को देखा है कि कहाँ कहाँ पर मार्केट ने सपोर्ट या रेजिस्टेंस लिया है पिछले लेवल्स में। जैसे कि आप यहाँ इस लेवल पे देख सकते हैं कि इस लेवल का जो सपोर्ट है या रेजिस्टेंस लेवल है, उसके बाद ये मार्केट अगर इसको ब्रेक करके ऊपर गई है तो अच्छा खासा मूव ऊपर की साइड दिया है, और जैसे इसको ब्रेक करके नीचे गई है तो भी अच्छा खासा मूव एक इसने नीचे की साइड दिया है। अगर हम बात करें फ्राइडे की यानी कि 10 तारीख की, तो आप देखेंगे, मैं आपको डेटा विंडो में दिखा देता हूं कि किस तरीके से ओपनिंग रही है। मार्केट का जो ओपनिंग रेंज था वो 22,700 के आसपास था और 22,700 के आसपास का लेवल आने के बाद उसके बाद जब अगला मूव मार्केट ने दिया अपसाइड, तीन चार कैंडल्स आप देखेंगे कि अपसाइड गई हैं, तीन चार बुलिश कैंडल्स आपको दिखाई दे रही हैं। लेकिन वो जो लेवल था 22,800 का जो लेवल था, जिसके ऊपर अगर क्लोजिंग देती कैंडल या एक दो कैंडल्स बनती तो मार्केट अपसाइड जाने के चांसेस होते थे, लेकिन मार्केट उधर नहीं गई और एक नीचे का जो लेवल था यानी कि जो सपोर्ट लेवल था उसके पास आई और दो ही कैंडल में आप देख सकते हैं कि उसने नेक्स्ट सपोर्ट को टच कर दिया। उसके बाद फिर एक कैंडल बुलिश बनी और यहाँ पर हमें एक और कंफर्मेशन मिला, वो ये है कि हमारी 80 पीरियड की जो ए एम ए थी, जो कि अच्छा खासा सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल बताती है, उसको भी ये कैंडल जो है अगली वो ब्रेक नहीं कर पाई और फिर धड़ाम से नीचे गिर गई और उसके बाद का जो नेक्स्ट लेवल था उस लेवल को उसने टच कर दिया। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर एक और मूविंग एवरेज हमने प्लॉट की हुई है, वो मूविंग एवरेज है आपकी 200 पीरियड की ई एम ए, जिसको हम गोल्डन लाइन भी कहते हैं टेक्निकल लैंग्वेज में। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये गोल्डन लाइन जो आपको दिखाई दे रही है, इस गोल्डन लाइन का लेवल है दोस्तों 22,300 के आसपास का। यानी कि अगर मार्केट 22,300 के नीचे क्लोजिंग देती है या 22,300 के नीचे कैंडल्स क्लोज होती हैं, एक दो कैंडल बनती है, तो मार्केट अगला जो लेवल पकड़ेगी वो 22,020 के आसपास का लेवल पकड़ेगी, यानी कि यहाँ पर बैंक निफ्टी के 300 पॉइंट और गिरने के चांसेस बन रहे हैं। अगर हम अबव यानी कि रेजिस्टेंस की बात करें तो अभी जो मार्केट है वो एक रेजिस्टेंस ले रही है यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा, जो आप देख पाएंगे इस इस रेंज में, जो मैं रेंज आपको भी यहाँ पर दिखा रहा हूँ, इस रेंज में मार्केट हल्का बहुत रेजिस्टेंस ले रही है। लेकिन मार्केट कल ओपन होगी तो किस लेवल की तरफ ओपन होगी वहाँ से हम अपने ट्रेंड को डिसाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं गोल्डन लेवल के भी नीचे मार्केट आने की कोशिश कर रही है। और इससे पहले के अगर ट्रेंड की हम बात करें, इससे पहले कि अगर हम जो सपोर्ट लेवल की लाइन मैंने आपको बताई, जो ये 80 पीरियड की मूविंग एवरेज है, इसके बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि पिछले यानी कि 3 जुलाई से लेके ये इसको ब्रेक करने में कामयाब नहीं हुई है। एक, एक आध कैंडल जा रही है लेकिन तुरंत वापस आ जा रही है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे 7 जुलाई को भी सेम कंडीशन हुई, ये नीचे गई और उसके बाद फिर से मार्केट ने अपसाइड का मूव दे दिया। लेकिन उसके बाद एक बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पर हमें एक डाउन साइड फॉल दिखाई दिया, एक ही कैंडल में मार्केट काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गया और उसके बाद अगले दिन एक छोटा सा राइज लेके फिर अगले दिन इसकी गैप डाउन ओपनिंग हुई। तो कहीं ना कहीं मार्केट हमें डाउन साइड के लिए ही इशारा दे रही है, यानी कि हमें सेलिंग की कंडीशन बनानी चाहिए इसमें। और सेलिंग के जो लेवल्स दोस्तों रहेंगे वो 300 के लेवल के नीचे अगर मार्केट जाती है और सस्टेन करती है तो हम सेलिंग के यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं। अगर बाइंग साइड की बात करें तो दोस्तों 420 के आसपास का लेवल है। अगर 420 के लेवल के ऊपर एक दो कैंडल बनती हैं तो हमें 630 या 800 का लेवल मैक्सिमम जाके यहाँ पर मिल सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द चांसेस यहाँ पर मार्केट के डाउन जाने के ही हैं। तो दोस्तों ये चीज़ आप ध्यान रखें कि अगर मार्केट 22,300 के नीचे अगर आपको बैंक निफ्टी की दिखाई देती है तो आप इसमें सेलिंग की पोजीशन बना सकते हैं। स्टॉप लॉस जो रहेगा दोस्तों वो 420 के ऊपर का लेवल का स्टॉप लॉस आपको रखना पड़ेगा और 22,020 के आसपास के आपको टारगेट्स यहाँ पर मिल सकते हैं। अगर अपसाइड मूव की बात करें, कल की मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग होती है और अपसाइड का मूव देती है तो हमारे जो चार्ज टा, टारगेट्स जो रहेंगे वो 630 के आसपास और उसके बाद 800 के आसपास के लेवल्स यहाँ पर टच कर सकती है। उसमें भी स्टॉप लॉस की बात करें तो दोस्तों 300 के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करती है 10 से 15 मिनट तो हमें अपनी पोजीशन से निकल जाना होगा। यानी कि दोनों ही कंडीशंस में हमें 120 से 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना है और 200 पॉइंट से 300 पॉइंट के आसपास का टारगेट दोस्तों हमें मिल सकता है। ये है एनालिसिस रिपोर्ट बैंक निफ्टी की आने वाले वीक के लिए। आप देख सकते हैं इस लेवल्स को क्रॉस करती है तो आप अपनी ट्रेडिंग उस हिसाब से कर सकते हैं। अगर मार्केट अप जाती है तो अप अपर के लेवल पे यानी कि रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर अगर रहती है तो हम बाई की पोजीशन बनाएंगे और सपोर्ट के लेवल्स के नीचे रहती है तो हम सेल की पोजीशन बनाएंगे। जो इसमें लेवल्स हैं वो दोस्तों क्रूशल लेवल्स जो हैं वो बाईस आठ सौ के बाद बाईस छः सौ तीस, उसके बाद बाईस तीन सौ अस्सी और उसके बाद बाईस हज़ार बीस के जो लेवल्स हैं, इन्हीं लेवल्स के बीच में मार्केट झूलने वाली है अगले हफ्ते में। तो उसके हिसाब से आप अपनी दोस्तों पोजीशंस बना सकते हैं और देख सकते हैं किस तरीके से आपकी ट्रेड्स प्रॉफिटेबल रहेंगी।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में हम अपने चैनल पे इसी तरीके की वीडियोस डालते हैं जो कि technical analysis से, Algo trading से या बाय सेल सिग्नल से रिलेटेड होते हैं। आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाले हैं ये वीडियोस। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक ठोक दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.